दोस्तो आज फिर से गैरंटी के साथ आज मैं आपके लिए लेकर आयो एक ऐसा न्यू बिजनस आइडिया जो आपने जिन्दगी में देखाने होगा ना यह आपको कोई इसके बारें पताएगा क्योंकि जो भी नए नए बिजनस आइडिया होते हैं वो आपको पहले हमारे चैनल पर ही पता चलते हैं तो आप सही वीडियो देख रहे हो अगर आपको न्यू बिजनस के बारे में जान करी चाहिए अगर आपको ऐसा बिजनस करना है जो आप घर से शुरू कर सोको वो भी कम से कम इन्वेस्मेंट में तो आज जो आप वीडियो देख रहे हो वो सही वीडियो देख रहे हो जिससे कि आप इस छोटे से सेटप से दिन का पाच हजार का मुनाफ़ा कमा सकते हो दोस्तों यह छोटा सा बिजनस शुरू करने के लिए ना हिए आपको जादा मेनत की ज़रुद है ना यह आपको इलेक्टरिसिटी की ज़रुद है आपको कोई चगे लेने की ज़रुद है घर के चोटे से टेबल पर यह मशीन रखकर यह रोम मेट्रेल रखकर आप घर बैटे आराम से स्टार्ट करकर आराम से प्रोड़क्त बनाकर मार्केट में बेश सकते हैं इस मशीन से दोस्तो जो आप प्रोड़क्त बनाते हैं वो आप बहुत ही आसानी से मार्केट में बेश सकते हैं ठीक है और बहुत ही आसानी से वो मार्केट में बिखता भी है कि दोस्तो 14,400 रुपे के इंवेस्टमेंट में इस बिसनस को घर बेटे स्टार्ट कर सकते हैं और मिनिमम कम से कम दिन का 5000 रुपे का मुनाफ़ा आराम से कमा सकते हैं और सर इसके लिए आपको कोई अलग मेनद करने की आवशक्ता नहीं है आपको इसके लिए ना के आवशक्ता है ना आपको एक्स्ट्रा मैन पावर कि आवशक्ता है आप में अअपके घर में ही जो माहिलाए हैं या जो बच्चे भी वह बच्चे प्रोड़क्त को अराम से पनी हाथ से बना सकते हैं और market में easily based सकते हैं इस machine की मदद से जो आप product बनाएंगे वो हर घर में यूज होने वाला product है और daily basis पे यूज होने वाला product है वीडियो में आखिर तक जरूर बने रही है जिसमें सार हमें बताएंगे यह new business idea जो आपने कभी नहीं इस चोटी से मशिन से बनाना है वह भी दिखाएंगे प्रॉफित कितना होगा मार्केटिंग किसे करनी है इंवेस्मेंट कितनी रहेगी और जो लास्ट में अलिमेंट सर ने बोला सर्प्राइज वह क्या रहेगा वह सर अमें आखिर में बताने वाला है तो वीडियो पूरा द लगेगी कटिंग नचीन उसके बाद में आप को लगीगी यह लोकिंग पिन्स आप देख सकते हैं जो कि यह प्लास्टिक की होती हैरे उसके बाद आपको लगेगा यह सीट यह जो रबबर की शीट एंगे आपको काफी सारी अलग-अलग क्वालिटी में मिल जांगी और अ आप देख सकते हैं इस तरीके से इसको ऐसे डाल देना है यह measurement यह आपे दिया हुआ ही है और फिर इसको सिर्फ प्रेस करना है प्रेस करने पर आपको यह कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आप देख सकते हैं आपको जितने नंबर पीसिस प्रॉड़क्त बनाने है वह आप कट करके रख सकते हैं हम इसे जब रखेंगे रबर को तो आप देख सकते हैं यह वाइट कलर का एक मेजरमेंट दिया हुआ है तो इससे क्या होगा आपके जो भी जो यह प्रॉड़क्त है वह एकी साइस के बनक इसको कट इस तरीकी से कर सकते हैं तो यह जो रो माटीरियल है अलग-णलग कलर्स में आता है तो अभी मैं आपको यह मल्टी कलर का रो मेटरियल दिखा रही हूँ यह वाली शीट भी अलग से आती है इसको भी आप इस मशीन से कट कर सकते हो जितने नंबर उफ पीसीस आप आपको product बनाने है, उतने number of pieces आपको cut करने है, तो आप ये देख सकते हो कि multi color का ये sheet है, तो इससे हमारा product और attractive दिखता है, ऐसे बहुत अलग-अलग colors में आपको sheet मिल जाएगी, हम से मिलेगी, product बनाने के लिए जो सबसे first step है, वो हमारी हो चुकी है, ये जो strips आप देख रहे ह ये बिल्कुल perfect finishing और नाप के साथ में ready हुए, और same size के निकल चुके है, machine की मदद से, product बनाने के लिए हमको लगेगी एक clip, इसके अंदर ये attach आएंगे locks, आपको इन locks को अलग करना है, इस तरीके से, इस तरीके से हमारे सारे locks सेपरेट हो जाएंगे, product बनाने के लिए जो second step है, वो है ये clip, ये भी आपको अलग-अलग color में available होगी, जो rubber के strips अभी हमने cut किये है, अब उसको हम इस clip के अंदर डालेंगे, आप देख सकते हैं, किस तरीके से इसको corner से लेके जाना है, और fit करना है, आप देख सकते हैं, कितनी आसानी से हमारा ये rubber का strip जो है, वो इस clip क के अंदर fit करेंगे, आप इसको हाथ से fit कर सकते हैं, कट करके आपको आवाज आ रही होगी, इससे आपको पदा चलिएगा कि ये lock हो चुका है, ये आप हाथ से भी कर सकते हो, हमने दिखा ये तीन lock आपको करके, यही सेम चीज आप जो है machine की मदद से भी कर सकते हो, वो इसल अब हम इसे final test देंगे, raw material में हम आपको package के अंदर ये packing material भी देंगे, आपको वाइपर को इसमें पैक कर देना है, और दुका अंदर को दे देना है, stick अलग से दे दीना है, ताकि कस्टमर को जिस type के stick चाहिए और अलग से wiper दे सके, अब ये जो हमारा wiper है, जो cleaning में अलग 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 जगे उपे, वो एकदम market में sale होने के लिए तैयार हो गया है, इसी setup से आप अलग अलग type के wiper से बना सकते हो, छोटे हो, बड़े हो, kitchen में use होता है, bathroom में use होता है, या कोई commercial जगे पे बड़ा अलग यूज होता है, उस सारे अलग type के wiper आप इसी setup से बना सकते ह तो इसकी manufacturing cost है, मतलब लागर कितनी आती है, और market में जो हम लोग इसे sale करते है, तो profit कितना होगा वो जरा समझा दीजिए, एक जो wiper है, उसको बनाने का खर्चा 24 रुपे आता है, और उसको आप दुकानदार हो गया, wholesaler हो गया, ferry वाला हो गया, और specially cleaning के items बेचते हैं, उन मतलब कि एक वाइपर पर आपको 20 रुपे तक का profit आराम से मिल जाता है, सर जैसे कि इस setup की मदद से आप एक दिन में 8 गंटा काम करके 500 वाइपर आराम से ready कर सकते हैं, आप एक वाइपर कम से कम margin, मैं अगर 10 रुपे गिन के चलू, अगर आप 10 रुपे पाजिए रखके भी यहां पर cleaning products बिखते हैं, वहां पर वाइपर बेचोंगे, अब जहां पर वाइपर बेचने जाएंगे, वहां पर यह मॉप भी सेल होगा, आपको इसमें सिर्फ और सिर्फ मॉप का raw material अलग से लेना है, minimum जो quantity होगे 100 मॉप, जो की आपका 2900 रुपे में आ जाएगा, उसमें मॉप बेचने जाएंगे, और फिर वह मॉप आपको वहीं बेचने जाएंगे, आप पर बेच रहे हो, तो सर अभी मेन बाद आती है, इन्वेस्मेंट की, इन्वेस्मेंट क्या रहेगी, वह जार अच्छे से क्लियर कर दीजिए, यह वाइपर बिजने शुरू करना है, या 500 रुपे का वाइपर का मंटरल आ जाएगा, 100 रुपे का एक का आपको पड़ेगा 24 रुपे, और आप मॉप का स्टार्ट करते हो, तो इसका मिनिमम जो है, वह है 9400, 6500 की उसमें मशीन आ गई, और 29 रुपे का रौ मंटरल आ गया 100 मॉप का, तो दोस्तों अगर आपको यह वाइपर बनाने का बिजनस या फिर मॉप बनाने का बिजनस शुरू करना है, तो सर के कंपनी का नंबर मैंने स्क्रीन पर भी दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर एटर सब कुछ है, तो आप कॉल करकर भी यह बिजनस आप शुरू कर सकते हो, थैंक्यू स झाल वाल